तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आधार कार्ड से किसी भी बैंक अकाउंट को कैसे लिंक किया जाता है। आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कोई भी बैंक अकाउंट को आधार कार्ड से लिंक करना चाहते हैं तो ईजिली कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूँ। बट आज हम उस बैंक के बारे में बात करेंगे, उस बैंक को आधार कार्ड से लिंक करने के लिए बताएंगे ताकि आपका जो जिस बैंक से आधार कार्ड लिंक करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं। जैसे मैं आज हम उस बैंक को आधार कार्ड से लिंक करने वाले हैं जिसका नाम है इंडियन बैंक, जो कि पहले इसे Allahabad Bank कहा जाता था, Allahabad Bank के नाम से जाना जाता था, बट इसे अब इंडियन बैंक कर दिया जाएगा। इस, इसको कर दिया गया है, इसको मर्चेंट कर दिया गया है अब, यानी ये दोनों एक ही नाम के एक ही बैंक है जो कि इसको मर्चेंट कर दिया गया है। पहले इसको इलाहाबाद के नाम से जाना जाता है, इलाहाबाद के नाम से सारे लोग इसे पॉपुलर थे, सारे लोग इस बैंक को जाने, जान, जानते थे इसी नाम से, Allahabad Bank के नाम से। बट इसे अब इंडियन बैंक कर दिया गया है, यानी इंडियन बैंक का जो कि मर्चेंट कर दिया, इंडियन बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया है। अगर आज इसी बैंक में जिनकी और जिसके भी अकाउंट है जिनका भी, तो आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने बैंक अकाउंट को आधार कार्ड से लिंक कैसे कर सकते हैं। लिंक करना तो बहुत इजी है और लिंक करना तो दो तीन ऑप्शन आती है। जैसे मैं एक ऑप्शन में आपको कि बैंक जाकर आप अपना आधार कार्ड को लिंक करवा सकते हैं, बट उसमें क्या होती है कि केवल आप अकाउंट को लिंक करवाने के लिए आधार से केवल एक काम के लिए अपने बैंक में जाते थे, उसके लिए आपको पूरे समय बर्बाद होती थी, पूरे समय आपको देना पड़ता था। बट आज अब आज ये हो गया है कि आप घर बैठे हुए अपने ही मोबाइल से जो कि आधार कार्ड से आसानी से लिंक कर सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे और दिखाएंगे कि कैसे आप जो कि आधार कार्ड से अपने ही बैंक को लिंक कर सकते हैं उस, आ, उस बैंक को। तो इस वीडियो में हम आपको पूरा बताने वाला हूं कि, कि जो भी है जिसका इंडियन बैंक या इलाहाबाद दोनों एक ही है, तो उनको आधार कार्ड से लिंक कैसे कर सकते हैं घर बैठे हुए अपने ही मोबाइल से। और बहुत इजी है, कोई भी इसे जो कि आधार कार्ड से लिंक कर सकता है। तो उसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र खोल लेना होगा क्योंकि सभी के मोबाइल में अवेलेबल होते हैं। उसके बाद आपको लिखना है इंडियन बैंक, आपको इंडियन बैंक लिख कर आपको सर्च कर देना होगा। अब जैसे ही सर्च करते हैं तो यहाँ बहुत सारे जो कि आपको ऑप्शन खुल कर आ जाते हैं, बहुत सारे आपको मिल जाते हैं। पहले नंबर तो आपको देखिए इंडियन बैंक का एक ऑप्शन मिलती है, ये आपको जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि इंडियन बैंक का आपको लोगो भी देखने के लिए यहाँ मिल जाती है। तो आपको क्या करना होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह के ऑप्शन आ जाती है। उसके बाद अगर आप जो कि आधार कार्ड से लिंक करना चाहते हैं तो एक और माध्यम है जो कि आप यहाँ फ़ोन के माध्यम से भी कर सकते हैं, जो कि आप कांटेक्ट करके कस्टमर केयर से बात करके और अपना अकाउंट नंबर, पूरी डिटेल्स, आधार नंबर सारी आपकी इंक्वायरी लेने के बाद आपको आधार कार्ड से लिंक कर दिया जाएगा। इसमें क्या होती है कि इस मोबाइल नंबर से लिंक भी कर सकते हैं, तो बहुत क्या होती है कि कुछ हो जाते हैं लिंक, कुछ नहीं हो पाते हैं। बट ये एक ऑप्शन यहाँ भी है जो कि आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। और दूसरी जो कि है ऑप्शन जो कि आप यहाँ से कभी भी किसी वक्त भी आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं, जैसे इलाहाबाद इंडियन बैंक का जो भी है। तो इस पर आपको क्या करना होगा, देखिए इंडियन बैंक नेट बैंकिंग का एक ऑप्शन मिलती है, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार का मिल जाती है दूसरे पेज हमारी जो कि खुलकर आ गई है फाइनली। ये देखिए आपको यहाँ देखिए, देखिए यहाँ आपको एक लोगो मिल जाती है इन इलाहाबाद इंडियन बैंक, इस तरह से आपको ऑप्शन मिल जाती है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए और नंबर आपको यहाँ भी देखिए ऑप्शन में यहाँ शो हो रहा है उस तरह से। उसके बाद आपको क्या करना होगा, स्क्रॉल करते हुए थोड़ा ऊपर की ओर आ जाना है और थोड़ा सा हम जूम कर देते हैं ताकि आपको बढ़िया से दिखे। उसके बाद यहाँ आप आते हैं तो एक अदर का एक ऑप्शन मिलती है, तो आपको अदर वाले पर आ जाना है। आने के बाद इसे क्या करना होगा, इसको स्क्रॉल करते हुए जो कि ऊपर की ओर ले जाना है। तो चलिए हम ऊपर की ओर चले जाते हैं। अब जैसे ही ऊपर की ओर जाते हैं तो आपको मिल जाती है आधार एथलेटिक्स का एक ऑप्शन मिलती है। आधार एथलेटिक्स का एक ऑप्शन मिलती है, तो आपको क्या करना होगा, फाइनली इसी पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारी नेक्स्ट पेज खुलकर आ जाती है। कुछ यहाँ गाइडलाइन है, आपको पढ़ लेना है। देखिए ये कह रहा है, मैं आपको पूरा प्रोसेस पढ़ के बता देता हूँ। देखिए एक एक करके, दो दो करके। ये कह रहा है please please have the mobile in Hindi which is registration with your bank account and Aadhaar. उसके बाद enter your account number, registration number, number, mobile number and and आपको मिल जाती है the complete code and click. उसके बाद सबमिट बटन, सबमिट बटन पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद enter your O T P send Indian bank in the second screen and click validity capture. यानी ये कह रहा है कि अगर आपको उसी बैंक को आधार कार्ड से लिंक करना है जिसका आपको मोबाइल नंबर होना चाहिए, जी जिस मोबाइल नंबर जिस बैंक में आपको लिंक है, उस मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको डालकर, आधार कार्ड को डालकर आपको सबमिट करना है। जैसे मैं आपको बता दूं, यहाँ नीचे एक ऑप्शन मिलती है, नीचे में आपको देखिए भरना है। अब यहाँ आ जाते हैं, इंटर अकाउंट नंबर आपको डालना है, मोबाइल नंबर डालना है, वही मोबाइल नंबर जो कि आपको बैंक अकाउंट से अटैच है, लिंक है, जो कि उसमें ज्वाइंट है। उसके बाद ये कैप्चर आपको मिल जाती है, इस बॉक्स में डाल देना होगा। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी आपको डालकर वेरीफाई करना होगा। उसके बाद आपको आ, अपना आधार नंबर डालकर और सबमिट पर फाइनली क्लिक कर देना होगा। आपका आधार कार्ड जो कि लिंक हो जाएगा फाइनली इसी तरह। जबकि हमारे पास अभी किसी का बैंक का इलाहाबाद का कोई चीज़ हमारे पास डिटेल्स नहीं है। इसी तरह आप जो कि लिंक कर सकते हैं। पहले हमारे पास था तो हम एक लिंक कर चुके हैं, बट वो शो नहीं हो, मतलब लिंक हो गया है, बट उस वजह से हम दिखा नहीं पा रहे हैं। अगर जिनका भी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं, या तो आप इस तरह से जो कि अपने इलाहाबाद यानी इंडियन बैंक को आधार कार्ड से जोड़ सकते हैं, लिंक कर सकते हैं। तो हमारी दी हुई जानकारी अगर अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।